पाँच मिनट में दो इंच हाइट बढ़ाओ। दोपहर को मैंने ये काम किया और शाम को मेरी हाइट पाँच इंच बढ़ गई। रात को मैंने चोरी से ये काम आधे घंटे तक किया और सुबह तक मेरी हाइट छः इंच बढ़ गई। मैं अपने तकिए के नीचे ये रख के सोया और सुबह तक मैं छः फीट लंबा हो गया। मैंने दूध में ये मिलाकर पिया और मेरी हाइट बढ़ गई। दोस्तों, ऐसी वीडियोस यूट्यूब पर भरी पड़ी हैं। मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि हाइट बढ़ाना क्या बच्चों का नाटक हो गया है कि अब बालवीर हवा में उड़कर आएगा और हमें भयंकर परी से बचा लेगा। मैं कह रहा हूँ, बिल्कुल नहीं बढ़ेगी। दो दिन में भी क्या, दस दिन में भी आपकी हाइट नहीं बढ़ने वाली। हाइट बढ़ाने के लिए पूरे एक महीने पंद्रह दिन का टाइम लगेगा पूरा। यदि पैंतालीस दिन का पूरा वेट कर सकते हो तो ही ये video पूरा देखना, वरना video को स्किप करो और दूसरा कोई video देख लो जाके। दोस्तों, अगर आप वास्तव में ही अपनी हाइट बढ़ाना चाहते हैं तो आज आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको पांच ऐसी एक्सरसाइज बताने जा रहा हूँ जिन्हें अगर आप 45 दिन तक रोज़ाना बिल्कुल सही तरीके से फॉलो करते हैं तो आपकी हाइट को बढ़ने से कोई भी माई का लाल नहीं रोक सकता। ये मेरी गारंटी है आपसे। दोस्तों, अगर आप इंडियन आर्मी की तैयारी कर रहे हैं और आपका बॉडी से रिलेटेड कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट में लिख दीजिए, हम उसका सॉल्यूशन आपको ज़रूर बताएंगे। तो दोस्तों, जितने भी आर्मी वाले हैं ना, वो सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर सबसे ज़्यादा आर्मी वालों की ही हेल्प होने वाली है। और हाँ, अगर आपको मेरी बातें बुरी लगें या गलत लगें तो हमें कमेंट में ज़रूर बताना। तो चलो दोस्तों, video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला कड़वा सच मैं आपको बता दूं, जिसकी उम्र 25 से अधिक है उनकी हाइट नहीं बढ़ने वाली। वो लाख भी कोशिश कर लें लेकिन उनकी हाइट नहीं बढ़ेगी। तो ये video सिर्फ 25 से नीचे वालों के लिए है, बाकी 25 से ऊपर वाले इससे हाइट नहीं बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, मेरी बात ध्यान से सुनना, video स्किप मत करना और हर एक स्टेप को ध्यान से सुनना और कोई भी स्टेप मिस मत करना। इस video का हर एक सेकंड आपकी हाइट बढ़ाने के लिए महत्वपूर्ण है। दोस्तों, हाइट बढ़ाने के लिए सबसे पहले आपको अपने डाइट प्लान पे ध्यान जरूर देना पड़ेगा और हाइट बढ़ाने के डाइट प्लान की पूरी जानकारी की video हमने अपने चैनल पर बना रखी है कि सुबह से लेकर रात तक आपका डाइट प्लान कैसा होना चाहिए हाइट बढ़ाने के लिए। अगर आपने वो video अभी तक नहीं देखी है तो हमने उसका लिंक चैनल के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आप इन एक्सरसाइज के साथ-साथ उसी डाइट प्लान को फॉलो करें। तो अब बात करते हैं इन पांच एक्सरसाइज के बारे में। सबसे पहली एक्सरसाइज है सूर्य नमस्कार। दोस्तों, सूर्य नमस्कार एक एक्सरसाइज मात्र ही नहीं है, बल्कि हाइट बढ़ाने वालों के लिए एक वरदान है, क्योंकि सूर्य नमस्कार में 12 स्टेप होते हैं और सूर्य नमस्कार का हर एक स्टेप अपने आप में एक हाइट बढ़ाने की एक्सरसाइज है। तो एक सूर्य नमस्कार करने से आप हाइट बढ़ाने की 12 एक्सरसाइज कंप्लीट कर लेते हैं।
और आपको पता भी नहीं चलता। ये बात यूट्यूब पर आज तक किसी ने नहीं बताई होगी, क्योंकि लोगों को सही जानकारी के बारे में पता नहीं होता। तो अब मैं आपको बता दूं कि आपको सूर्य नमस्कार किस टाइम करना है, कहाँ करना है और कितनी बार करना है। आपको सूर्य नमस्कार सुबह के समय खाली पेट करना है। आप इसे किसी खुली जगह पर ही करें जहां पर शुद्ध वायु आपके शरीर में पहुंचे, जैसे किसी पार्क में या फिर अपने घर की छत पर भी कर सकते हैं। आपको शुरुआत में सूर्य नमस्कार पाँच बार रोजाना करना है। उसके बाद धीरे-धीरे आप इसे बढ़ाकर बारह बार कर सकते हैं। एक सूर्य नमस्कार में बारह स्टेप होते हैं जो आपको रोजाना कम से कम पाँच बार करने हैं। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा कि सूर्य नमस्कार कैसे करते हैं। सबसे पहले आपको सीधे नमस्कार की मुद्रा में खड़े हो जाना है। उसके बाद अपने दोनों हाथों को खोलकर धीरे-धीरे पीछे की तरफ ले जाना है। उसके बाद दोनों हाथों को धीरे-धीरे आगे की तरफ लाकर अपने पैरों से मिलाना है। साथ ही अपने माथे को अपने पैरों से मिलाने की कोशिश करनी है, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हो। उसके बाद हाथों को ज़मीन पर रखकर बिल्कुल सामने देखते हुए अपने एक पैर को पीछे की तरफ रखना है। उसके बाद दूसरा पैर भी पीछे की ओर ले जाना है। अब आपके दोनों हाथ आगे ज़मीन पर, पीठ उठी हुई और पैर पीछे मिले हुए होंगे। अब आपको पुशअप्स की तरह अपनी छाती को ज़मीन से मिलाना है और फिर धीरे-धीरे अपने सिर व छाती को हाथ के सहारे ऊपर की ओर उठाना है। उसके बाद आपको अपनी पीठ को ऊपर उठाना है। फिर धीरे-धीरे एक पैर आगे रखना है, फिर दूसरा पैर भी आगे ले जाना है और दोनों पैर मिलाकर उनको हाथों से टच करना है। फिर धीरे-धीरे दोनों हाथों को उठाते हुए सीधे खड़े होना है और हाथों को पीछे की ओर ले जाना है। उसके बाद हाथों को आगे की ओर लाकर फिर से नमस्कार की मुद्रा में खड़े हो जाना है। इस प्रकार आपका एक बार सूर्य नमस्कार कंप्लीट हो जाता है। इसे आपको रोजाना कम से कम पाँच बार करना है। अब मैं आपको बताऊंगा दूसरी एक्सरसाइज के बारे में। दूसरी एक्सरसाइज का नाम है हैंगिंग यानी लटकना। दोस्तों, जब आप दोनों हाथों से किसी चीज़ पर लटकते हैं तो इससे आपके पूरे शरीर में खिंचाव पैदा होता है और ये ऐसा खिंचाव होता है कि मात्र इसी एक्सरसाइज से पंद्रह दिनों के अंदर ही आपकी एक से दो इंच हाइट बढ़ जाती है। तो अब मैं आपको लटकने का सबसे बेस्ट तरीका बताता हूँ। आपको सुबह के समय किसी डंडे पर या फिर पेड़ के किसी टहने पर एक मिनट तक लगातार लटकना है, फिर दो मिनट का आराम करना है, फिर आपको एक मिनट लगातार लटकना है। इस प्रकार आपको पाँच बार एक एक मिनट तक लटकना है और हर एक मिनट के बाद दो मिनट का आराम करना है। यदि ऐसा आप लगातार करते हैं तो आपको कुछ दिनों बाद ही अपनी हाइट में परिवर्तन दिखना शुरू हो जाएगा। अब आते हैं अपनी तीसरे नंबर की एक्सरसाइज पर। तीसरी एक्सरसाइज है पंजों के बल उचकना।
ये Height बढ़ाने की बहुत ही अच्छी Exercise है। इसमें आपको सीधे खड़े होकर अपनी एड़ी को ऊपर उठाना होता है, जिससे आपके पैरों में खिंचाव पैदा होता है, जो Height बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। इसमें आपको 10 सेकंड तक अपने पंजों पर खड़े रहना है, उसके बाद फिर से नॉर्मल खड़े हो जाना है 5 सेकंड तक, और उसके बाद फिर से अपनी एड़ी को ऊपर 10 सेकंड तक उठाना है और फिर से नॉर्मल खड़े हो जाना है। ऐसा आपको 5 मिनट तक रोज़ाना करना है। अब आते हैं अपनी चौथे नंबर की Exercise पर, जिसका नाम है हलासन। इसे करने के लिए सबसे पहले आप ज़मीन पर सीधे लेट जाएं। अपने दोनों हाथों को ज़मीन पर सटाते हुए अपने दोनों पैरों को सिर के ऊपर ले जाएं। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, ठीक इसी प्रकार करना है। इसी स्थिति में आप एक मिनट तक ऐसे ही रहें, फिर धीरे-धीरे पहले की स्थिति में आकर दो मिनट का आराम करना है। ऐसा आपको कम से कम पाँच बार करना है। इसमें आपके कमर से लेकर पैरों तक के जोड़ खुलते हैं, जो कि Height बढ़ाने के लिए बहुत ज़रूरी हैं। अब मैं आपको बताता हूँ आज की पांचवी और बहुत ही इम्पोर्टेंट Exercise, जिसका नाम है जंप रोप, मतलब रस्सी कूदना। दोस्तों, रस्सी कूदते समय हमारी फुल बॉडी की Exercise होती है। हमारे शरीर की सभी नसें पूरी तरह खुल जाती हैं, जिसके बाद हमारी बॉडी को हेल्दी डाइट की ज़रूरत होती है। और जब हम 45 दिन तक Exercise के साथ-साथ Height Growing food खाते हैं तो हमारी Height आश्चर्यजनक रूप से बढ़ती है। उस समय हमारी बॉडी की ग्रोथ बहुत तेज़ी से होती है। इसलिए अगर आप अपनी Height वास्तव में ही बढ़ाना चाहते हैं तो आपको इन सभी Exercise के साथ Height Growing Diet प्लान को 100% फॉलो करना होगा। अगर आपने डाइट प्लान की video अभी तक नहीं देखी है तो आप हमारे चैनल पर जाकर सबसे पहले उस video को वॉच करें और मेरे द्वारा बताई गई सभी चीज़ों को फॉलो करें। दोस्तों, अगर आप अच्छी डाइट के साथ-साथ इन सभी Exercise को कंटिन्यू करेंगे तो आपकी Height 100% बढ़नी शुरू हो जाएगी। दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो इस video को एक लाइक ज़रूर करें और अगर आपका कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट में लिख दीजिए, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। और ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसके बेल के घंटे को भी ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच जाए। तो फिर मिलते हैं एक नई video में, तब तक के लिए नमस्कार।